बच्चों जय हिंद, स्वागत है आप सभी का गणित की कक्षा में। आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँचवीं के गणित में अध्याय दस कोण। कोण के पाठ के इस भाग में सीखने के प्रतिफल के तहत हम एम पाँच सौ बारह के तहत सीखेंगे कोण किसे कहते हैं, कोणों की पहचान करना, कोणों का नामकरण करना और कोणों तथा आकृतियों की अवधारणा की खोजबीन करना। तो चलिए ध्यान से देखिए, यहाँ पर एक चित्र आपको दिखाई दे रही है। किसका चित्र है बता सकते हैं? जी हाँ, ये चित्र है बिजली के खंभे का। बच्चों आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यह बिजली का खंभा दो जगहों से मुड़ा हुआ है। देख रहे हैं कहाँ कहाँ पर मुड़ा हुआ है, देखिए ध्यान से। यहाँ पर ये जो घेरा लगा हुआ भाग दिख रहा है आपको, वहाँ से ये बिजली का खंभा मुड़ा हुआ है। इसी मोड़ को ही हम कोण कहते हैं। अब देखिए इस चित्र को बहुत ध्यान से देखिए और बताइए कि यहाँ पर कहाँ कहाँ कोण बन रहे हैं। जैसे अभी हमने आपको बताया कि बिजली के खंभे में दो जगहों पर कोण बन रहा है, वैसे यहाँ पर देखिए पेड़ों के टहनियों के बीच भी कोण बन रहा है और कहाँ कहाँ कोण बन रहा है इसको ध्यान से देखना है। और इसके बाद जो आपको नीचे जगह दिख रही है खाली, उसमें इसको भरते जाना है। जैसे देखिए यहाँ पर पहले से ही लिखा हुआ है मकान के छप्पर के कोनों पर कोण बन रहा है, ठीक वैसे ही पेड़ों की टहनियों के बीच कोण बन रहा है, उसको आपको लाइन से यहाँ पर लिखते जाना है। बच्चों आप चाहें तो अपने साथियों के साथ भी चर्चा कर सकते हैं और इसको अच्छे से संपन्न कर सकते हैं। आप अपने घर में भी देखिए कहाँ कहाँ कोण बन रहा है और उसको भी अपनी कॉपी में नोट करते जाइए। चलिए अब आप देख रहे हैं यहाँ पर एक चित्र जिसमें लिखा हुआ है नीचे के चित्र में चीज़ें अपनी जगह बदल रही हैं, देखिए क्या वहाँ पर भी कोण बन रहे हैं। चलिए पहले चित्र के बारे में हम बात करते हैं, इसको ध्यान से देखिए आप। इस चित्र में एक बच्चा जो है दरवाज़ा को खोल रहा है और बंद कर रहा है। क्या इस दौरान कोई कोण बनता है? देखिए यहाँ पर जो लाल घेरा आपको दिखाई दे रहा है वहाँ पर कोण बन रहा है। ठीक वैसे ही दूसरा चित्र में देखिए, ये एक घड़ी है और घड़ी के सुइयों के बीच भी कोण बन रहा है। इन उदाहरणों के माध्यम से आपने देखा कि जब कोई वस्तु घूमती है, मुड़ती है या अपनी दिशा बदलती है तब कोण बनता है। अब जो दो उदाहरण आपको और दिए हुए हैं नीचे, इन दोनों को भी ध्यान से देखना है और कहाँ पर कोण बन रहा है इसको आपको समझना है। जैसे यहाँ पर देखिए कहाँ कहाँ कोण बन रहे हैं, इसको पहले से लिखा हुआ है। खुलते हुए दरवाजे के नीचे का भाग चौखट के साथ कोण बना रहा है। ठीक वैसे ही दूसरा उदाहरण में आपने देखा घड़ी की दोनों सुइयों के बीच कोण बन रहा है। ऐसे ही अन्य और चित्रों को ध्यान से देखना है आपको और बताना है कि कोण कहाँ बन रहा है। बच्चों, इसके साथ साथ आपके आसपास में भी आप देखते हैं कोण बनते हुए, तो उसको भी आपको अपनी कॉपी में नोट करना है। अब चलिए, आप जो पहले पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं उसको एक बार पुनः देख लेते हैं। बताइए, इन आकृतियों को हम क्या कहते हैं? देखिए, एक बिंदी जैसे दिखाई दे रहा है आपको और एक लाइन है, फिर एक ऐसा लाइन है जिसमें दोनों तरफ तीर का निशान दिखाई दे रहा है आपको, और उसके बाद एक और लाइन है जिसमें एक तरफ तीर का निशान दिख रहा है। आप इन आकृतियों से परिचित हैं, बता सकते हैं इसको क्या-क्या कहते हैं? चलिए एक एक करके देखते हैं। जो पहला बिंदी की तरह दिखाई दे रहे हैं उसको हम बिंदु कहते हैं, जानते हैं ना? बिल्कुल सही। तो ये है बिंदु। उसके बाद आप देख रहे हैं दूसरा आकृति जिसमें दोनों तरफ तीर का निशान है, इसको हम रेखा कहते हैं, है ना? हाँ। और उसके बाद देखिए आप ये तीसरी आकृति जिसमें एक तरफ तीर का निशान है, इसको हम किरण कहते हैं। और ये है चौथी आकृति जिसमें दोनों तरफ कोई तीर का निशान नहीं है, इसको हम रेखा खंड कहते हैं। बच्चों, इन आकृतियों के कुछ नाम भी होते हैं। बिंदुओं के नाम वर्णमाला के अक्षरों से रखा जाता है। ऐसे ही रेखाओं के दोनों सिरों के बिंदु को भी एक-एक नाम देते हैं। हम यहाँ पर आपको अंग्रेजी के वर्णमाला के अनुसार बता रहे हैं। हिंदी के वर्णमाला में भी क, ख, ग, घ, अंगा, आ, ब, स, द ये सभी नाम रखे जा सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर जो बिंदु दिखाई दे रहा है आपको, उसको हमने नाम दिया है ए। आप बी, सी, डी और भी वर्णमाला का प्रयोग करके इसका नामकरण कर सकते हैं। तो हम इसको कहेंगे बिंदु ए। फिर देखिए रेखा है, उसके दोनों सिरों को हमने नाम दिया है एम और एन, तो हम इसको पढ़ेंगे रेखा एम एन। ठीक वैसे देखिए किरण दिखाई दे रही है आपको, जिसको हमने नाम दिया है एल एम, और इसको पढ़ेंगे किरण एल एम। ठीक वैसे ही बच्चों रेखाखंड है, उसको हम आ बा नाम दिए हैं। एक बिंदु को आ नाम दिए हैं, दूसरे बिंदु को यहाँ पर बा नाम दिए हैं, और इसको हम पढ़ेंगे रेखाखंड आ बा। बच्चों अब देखिए, यदि आप अभी जो बातें हमने बताई आपको समझ में आ चुकी हो तो इन आकृतियों को ध्यान से देखिए, पहचानिए और उसका आपको नाम लिखना है। जैसे देखिए यहाँ पर एक बिंदु दिखाई दे रही है आपको, जिसको बी से चिन्हित किया गया है, आप इसको बिंदु बी लिखेंगे। ठीक वैसे ही बाकी आकृतियों के भी आपको नाम को यहाँ पर भरना है, जो खाली जगह दिया गया है उसमें। बच्चों रेखाओं के नाम में बिंदुओं का क्रम भी हम बदल सकते हैं। जैसे हमने पहले बताया था आपको, कि यहाँ पर देखिए जो बिंदु दिखाई दे रही है आपको, उसको हमने ए नाम दिया है, तो इसको तो हम बदल सकते हैं क्योंकि बिंदु एक ही है यहाँ पर। लेकिन उसके नीचे देखिए जो रेखा आपको दिखाई दे रही है, जिसको हमने जिसको हमने पहले एम एन कहा था, उसको हम उल्टा दिशा से भी पढ़ सकते हैं। जैसे रेखा एम एन या इसको इधर से पढ़ेंगे तो ये कहलाएगा एन एम। लेकिन किरण को हम उल्टा नहीं पढ़ सकते। अभी हमने आपको बताया थोड़ी देर पहले कि किरण का नामकरण हम वैसे ही करते हैं जिस बिंदु से शुरुआत हो रही है। अब देखिए यहाँ पर शुरुआती बिंदु एल है तो हम इसको एल एम ही कहेंगे, इसको एम एल नहीं कह सकते। ठीक, अब उसके नीचे देखिए आप एक रेखाखंड दिखाई दे रही है आपको, जिसको हमने कहा आ बा, लेकिन इसको हम दोनों तरफ से पढ़ सकते हैं। पहले हमने कहा आ बा, तो उसको अब रेखाखंड ब आ भी कह सकते हैं। तो इस प्रकार से आपने जाना कि हम बिंदु, रेखा, किरण और रेखाखंड के नाम को कैसे कह सकते हैं, उसका उच्चारण कैसे कर सकते हैं। अब आइए कोण बनाते हैं। सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, कोई छड़ ले लीजिए आप या तार ले लीजिए इस प्रकार से, और उसके कोई भी बीच में या किनारों में एक बिंदु ले लीजिए। जैसे यहाँ पर लिया गया बिंदु ए। अब बच्चों इसी बिंदु ए पर आपको इस छड़ को मोड़ना है, जैसे यहाँ पर मोड़ के दिखाया गया है। जब मोड़ दिया गया तब आप समझ रहे होंगे कि यहाँ पर से ये छड़ मुड़ चुकी है, और जहाँ पर मोड़ बना हुआ है उसको हम क्या कहते हैं, कोण कहते हैं। बच्चों आप अब तक के बातों से समझ चुके हैं कि मोड़ या घुमाव के माप को ही हम कोण कहते हैं। तो यहाँ पर बिंदु ए पर कोण बना हुआ है, इस बिंदु ए को हम शीर्ष कहते हैं। और दो लकीरें आपको दिखाई दे रही हैं, एक ऊपर की ओर एक नीचे की ओर। तो ये नीचे जो दिखाई दे रही है उसको हम आधार कहते हैं, और जो ऊपर की ओर है ये दोनों भुजाएं हैं, एक आधार भुजा है और एक ऊपर की ओर गई है वो भुजा। इस प्रकार से दो भुजाओं के बीच बिंदु ए पर यहाँ कोण बन रहा है। जैसे हमने देखा बिंदु का भी नाम होता है, रेखाओं के भी नाम होते हैं, रेखाखंडों के नाम होते हैं, किरणों के भी नाम होते हैं। वैसे ही आपके मन में अब सवाल आ रहा होगा कि क्या कोणों के भी नाम होते हैं? तो चलिए इसको अच्छे से समझते हैं। यहाँ पर आप चित्र में देख रहे हैं एक लड़की और एक लड़का दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं। लड़का अपनी दीदी से पूछता है कि दीदी क्या कोनों के भी नाम होते हैं? तो दीदी कहती है हाँ बिल्कुल, कोनों के भी नाम होते हैं। और इसको समझाने के लिए उन्होंने क्या किया, ज़मीन पर एक कोन बनाया। आप देख रहे हैं जैसे कोन बना हुआ है। आप बता सकते हैं यह जो कोन बनाया गया है इसकी भुजाएं कौन-कौन सी हैं?
देखिए ध्यान से, यहाँ पर दो भुजाएं हैं जिसको हम कहेंगे ओ ए और ओ बी। चूंकि दोनों भुजाएं ओ से शुरुआत हो रही है इसलिए यहाँ पर कोण कहाँ बन रहा है, बिंदु ओ पर, और इसीलिए हम बिंदु ओ को इस कोण का शीर्ष भी कहेंगे। अब चलिए बच्चों, यदि आप इनकी भुजाओं को समझ गए, शीर्ष को समझ गए तो नामकरण कर सकते हैं। बिल्कुल नामकरण करना आसान है। इसको हम दो तरह से नामकरण कर सकते हैं, जैसे कि दोनों के बीच में बातचीत हो रही है। तो हम इस कोण को कहेंगे कोण ए ओ बी, या हम बी से शुरू करके कह सकते हैं कोण बी ओ ए। आपको ध्यान ये रखना है कि जहां पर कोण बन रहा है, जिस बिंदु पर कोण बन रहा है उस बिंदु को आपको बीच में रखना है और बाकी दोनों भुजाओं के शीर्षों को आप आगे पीछे करके बोल सकते हैं। तो इस प्रकार से दोनों बच्चे कोण के नामकरण करना सीख चुके हैं। आप भी सीख गए होंगे तो अपने साथियों के साथ चर्चा कीजिए, विभिन्न प्रकार के कोण बनाकर उसका नामकरण कीजिए और बार-बार अभ्यास करेंगे तो ये आप, काम आपको आसान लगेगा। अब देखिए, यह जो चित्र आपको दिखाई दे रही है एक सुंदर घर का, ऐसी आकृति आप अपने कॉपी में भी बना सकते हैं और अलग-अलग रंगों से रंगाकर आप इसका आनंद ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर करना आपको यह है कि यहाँ जहाँ जहाँ पर भी कोण बना उसको पहचानना है और नीचे जो तालिका दी गई है उसमें आपको भरना है। तो ध्यान से देखिए और कोणों को पहचानिए, उसका नामकरण कीजिए और तालिका में अच्छे से भरिए। आप इसको प्रतियोगिता के तौर पर भी अपने साथियों के साथ खेल सकते हैं। चलिए एक उदाहरण देखते हैं हम। यहाँ पर एक कोण बना, देखिए इसको हम कहेंगे कोण एक्स वाई जेड, जहाँ पर शीर्ष वाई है और दो भुजाएं हैं इसमें, जिसका हम नाम है वाई एक्स और वाई जेड। इसको अच्छे से देखते हैं, थोड़ा सा बड़ा करके देखिए नीचे कैसे दिख रहा है। ये घर का चित्र ऊपर है, उसी को हमने थोड़ा सा यहाँ पर हर बाकी जगहों को हम मिटा दिए हैं। आप पेंसिल से बनाकर इसको करेंगे तो आपको स्पष्ट होगा, बाकी चीज़ों को मिटाएंगे और वही कोण रखेंगे जो आपको दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर देखिए एक्स वाई जेड स्पष्ट दिख रहा है। थोड़ा और अच्छे से बाकी चीज़ों को मिटाते हैं तो कोण इस प्रकार से दिखेगा, जहाँ पर हम बता रहे हैं आपको कोण वाई कहाँ पर रहा है। इसी प्रकार से बाकी कोणों को भी आप देखेंगे अच्छे से और उसका नामकरण करके तालिका में भरेंगे। तो बच्चों, कोण के पाठ में आज बस यहीं तक। अगले क्रम में हम सीखेंगे कोणों को नापना, कोण बनाना और कोणों के बारे में विभिन्न प्रकार की जानकारियाँ। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।